पंडित माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय bhopal में आज आने का अवसर मिला। आने का कारण भी बहुत महत्वपूर्ण था। आज 30 जनवरी को, जिसको देश शहीदी दिवस के रूप में मनाता है, आज का दिन विश्वविद्यालय के संस्थापक पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जी की भी पुण्यतिथि है। महात्मा पूज्य महात्मा गांधी जी की भी का भी बलिदान दिवस है और इसलिए आज आयोजित राष्ट्रीय व्याख्यान माला में दोनों महापुरुष ने राष्ट्र के उत्कर्ष के लिए, राष्ट्र को स्वतंत्र कराने के लिए, राष्ट्र के गौरव को पुनर्स्थापित करने के लिए जो पत्रकारिता का सहारा लिया, उस पत्रकारिता के बारे में आज संगोष्ठी थी। उसका विषय था पंडित माखनलाल चतुर्वेदी और पूज्य महात्मा जी की पत्रकार की प्रासंगिकता। इस कार्यक्रम में आकर के मुझे और अधिक प्रसन्नता इसलिए हुई कि यहाँ एक सभागार निर्मित किया गया है और पंडित माखनलाल चतुर्वेदी जिस तरह की ध्येयपूर्ण और ध्येयनिष्ठ पत्रकारिता राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए समर्पित थे, उसी प्रकार से श्री माणिक चंद्र वाजपेयी, जिनको हम आदर से मामा जी कहते थे, वो भी ध्येयनिष्ठ पत्रकार पत्रकारिता के लिए समर्पित रहे। और 2006 में 2005 में उनकी मृत्यु के पश्चात madhya pradesh की सरकार ने उनके लिए एक पुरस्कार घोषित किया, ध्येयनिष्ठ राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार। और इसलिए उन मामा जी के नाम पर सभागार का नाम रखा गया है। वो सभागार मामा जी के लिए समर्पित हुआ और इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि महापुरुष के नाम पर देश में कई संस्थाएं हैं, लेकिन सिर्फ नाम से संस्थाएं हैं, लेकिन उस महापुरुष ने जो अपने जीवन में काम किए हैं, जो त्याग और तपस्या की है, जिन मूल्यों के लिए जीवन समर्पित किया है, उनके अनुसार पढ़ने वाले विद्यार्थियों के या उस संस्था के संपर्क में आने वाले लोगों को उन मूल्यों के प्रति जगाना, जागरण करना, ये काम बहुत होता है। लेकिन पंडित माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय में सभी प्राध्यापक, सभी विद्यार्थी पंडित माखनलाल चतुर्वेदी के जीवन आदर्शों के लिए समर्पित हैं और जो भी कार्यक्रम करते हैं तो पत्रकारिता के साथ साथ इस विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों में वो भावना भी जगाने का प्रयास करते हैं, जिसके लिए पंडित माखनलाल चतुर्वेदी एक स्वतंत्रता सेनानी, एक लेखक, एक कवि और श्रेष्ठ पत्रकार के रूप में जो जीवन जिया है, उनके आदर्श पर आदर्शों पर चलने के लिए संस्कार भी देते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में bhopal के अंदर स्थापित विश्वविद्यालय आज बहुत ऊंचाई छू चुका है। अभी नया भवन इसके लिए तैयार किया गया है। वो पचास एकड़ के अंदर फैला हुआ भवन है। मुझे लगता है अपने देश के अंदर पत्रकारिता के क्षेत्र में ये विश्वविद्यालय नए कीर्तिमान स्थापित करेगा। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं और यहाँ के सभी स्टाफ को मेरी बधाई। धन्यवाद।